हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके एडमिशन स्टेटस के बारे में। दोस्तों, यदि आप IGNOU के न्यू स्टूडेंट्स हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जब आप अपना एडमिशन स्टेटस चेक करते हैं तो वहाँ पर enrolment number not found show होता है, या फिर आप अपने स्टडी मटेरियल का स्टेटस चेक करते हैं तो वहाँ पर भी not found show होता है, या फिर आप IGNOU के स्टूडेंट पोर्टल पर सर्च करते हैं तो वहाँ पर भी not found show होता है। ऐसा क्यों शो होता है, तो इन सभी टॉपिक के बारे में आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो दोस्तों, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जब आप IGNOU के रजिस्ट्रेशन स्टेटस पे अपना स्टेटस चेक करते हैं तो वहाँ पर कुछ इस प्रकार से शो होता है, जैसे कि आपने यहाँ पर एडमिशन स्टेटस पे चेक किया तो यहाँ पर आप अपना रजिस्ट्रेशन स्टेटस चेक करेंगे जब, तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन स्टेटस चेक करने के बाद जैसा कि मैंने यहाँ पर अपनी डिटेल फिल की और इसके बाद मैंने सबमिट किया, और यहाँ पर जब मैं सबमिट करता हूँ तो कुछ इस प्रकार से शो होता है, इनरोलमेंट नंबर इतना, ये जो कोड है ये यहाँ पर not found है। तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से शो होता है। तो दोस्तों, आपको घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। अगर आपने IGNOU में एडमिशन लिया है और आपका इनरोलमेंट नंबर आ गया है पर आपका एडमिशन स्टेटस यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपका एडमिशन कंफर्म होने के बाद थोड़ा टाइम लगता है IGNOU की वेबसाइट पे आपका डेटा अपडेट होने में, इसलिए आप थोड़ा वेट करें, क्योंकि अभी एडमिशन भी चल रहे हैं और अभी बहुत सारे स्टूडेंट के एडमिशन भी कंफर्म नहीं हुए हैं, इसलिए डेटा अपडेट होने में, डेटा अपलोड होने में अभी थोड़ा टाइम लग रहा है। पर जैसे ही IGNOU की जो एडमिशन की लास्ट डेट है वो एंड हो जाएगी, वैसे ही आपके जो एडमिशन का स्टेटस है वो धीरे-धीरे वेबसाइट पर अपडेट होने लगेगा, इसलिए आपको हताश और निराश होने की आवश्यकता नहीं है, आप बस थोड़ा वेट करें। दोस्तों, इसके बाद जब आप IGNOU का स्टडी मटेरियल का स्टेटस चेक करते हैं तो वहाँ पर भी not found show होता है। ये स्टडी मटेरियल का स्टेटस कैसे चेक करें, तो जब आप IGNOU की वेबसाइट पर आते हैं तो यहाँ पर सबसे नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पर शो होगा स्टडी मटेरियल स्टेटस, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर शो होगा आप कौन से सेशन के स्टूडेंट हैं, जुलाई 2021, जनवरी 2021। तो यहाँ पे मैंने जुलाई 2021 क्लिक किया। जब आप इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको इनरोलमेंट नंबर डालना है, तो मैंने यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर फिल किया। जब आप इनरोलमेंट नंबर फिल करेंगे और सबमिट करेंगे तो यहाँ पर शो होगा इनरोलमेंट नंबर not found. तो कुछ इस प्रकार से शो होता है। तो दोस्तों, आपका एडमिशन अभी कंफर्म हुआ है हाल ही में, तो आपका जो स्टडी मटेरियल का स्टेटस है उसे अपडेट होने में अभी थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए आप थोड़ा वेट करें। आपकी बुक्स बाई पोस्ट आपके घर तक आ जाएंगी और आपका जो यहाँ पर स्टडी मटेरियल का स्टेटस है वो भी जल्दी वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाएगा। बस आपको थोड़ा वेट करने की आवश्यकता है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिन्हें एक मंथ हो गया, दो मंथ हो गया पर उनकी बुक्स नहीं आई। अगर उनका स्टेटस भी आ गया है पर फिर भी उनकी बुक्स नहीं आई, इसलिए आप थोड़ा वेट करें। इसके बाद दोस्तों स्टूडेंट की जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है वो ये है कि जब आप IGNOU के स्टूडेंट पोर्टल पर आप न्यू अकाउंट बनाते हैं तो वहाँ पर आपका लॉगिन नहीं होता है, ना न्यू वहाँ पर ना लॉगिन होता है और ना न्यू अकाउंट बनता है। तो ऐसा क्यों? जैसे कि यहाँ पर मैंने न्यू रजिस्ट्रेशन किया, जब आप न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन किया, अपना यहाँ पर नेम डाला, नेम डालने के बाद मैंने यहाँ पर अपना इनरोलमेंट नंबर डाला और जब आप इनरोलमेंट नंबर डाल देते हैं, इसके बाद जब आप अपना इनरोलमेंट नंबर डाल देते हैं और इसके बाद यहाँ पर कैप्चा कोड फिल करते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर कैप्चा कोड फिल किया, कैप्चा कोड फिल करने के बाद जब मैंने यहाँ पर सबमिट किया तो सबमिट करने के बाद कुछ इस प्रकार से आता है, invalid details record not found. तो दोस्तों अगर आपका भी कुछ इस प्रकार से शो हो रहा है तो आपको हताश होने की आवश्यकता नहीं है। आपका एडमिशन अभी अभी कंफर्म हुआ है, इसलिए डेटा अपडेट ना होने के कारण अभी आपका स्टूडेंट पोर्टल वर्क नहीं कर रहा है। जब आप दो तीन मंथ बाद यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपका जो अकाउंट है वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा, इसलिए आप थोड़ा वेट करें। एडमिशन के कंफर्म होने के आप एक दो मंथ बाद या दो तीन मंथ बाद आप यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं तो यहाँ पर आपका जो डेटा है वो अपडेट हो जाएगा और आपका अकाउंट जो है वो बन जाएगा। तो दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगा कि आप IGNOU का एडमिशन स्टेटस या आप स्टडी मटेरियल का स्टेटस या आप स्टूडेंट पोर्टल पर जहाँ पर भी लॉगिन करते हैं वहाँ पर not found show होता है, तो आप हताश निराश ना हो, आपका डेटा जल्दी अपडेट कर दिया जाएगा, क्योंकि अभी IGNOU के एडमिशन भी चल रहे हैं और जैसा कि आप जानते हैं कि अभी बहुत सारे स्टूडेंट के एडमिशन कंफर्म नहीं हुए हैं, इस वजह से भी थोड़ा टाइम लग रहा है। पर जैसे ही आपका डेटा अपडेट हो जाएगा तो आपका यहाँ पे जो not found show हो रहा है वहाँ पर सारी डिटेल ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।